हेलो, नमस्कार, प्रणाम, दुआ सलाम। मैं हूं dr lokesh bali, स्वागत करता हूं आप सभी का एक और शानदार, जानदार, कमाल, फ्रेश, एनर्जेटिक वीडियो में। प्यारे साथियों, आज 9 नवंबर हो गया है और तकरीबन शाम के 7:30 बज चुके हैं जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूं। तो प्यारे साथियों, अभी तक अगर एनटीए की वेबसाइट पर देखा जाए तो एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए हैं। जी हां साथियों, अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए हैं। तो आप सभी के मन में सवाल कई सारे आ रहे होंगे कि एडमिट कार्ड कब तक आने वाले हैं, डेट शीट कब आएगी, या फिर हमारी एग्जाम फिर से Postponed हो जाएगी। इन तमाम सवालों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए साथियों, शुरुआत करते हैं। प्यारे साथियों, वीडियो के प्रारंभ में ही आपको मैं बतलाना चाहूंगा कि ये वीडियो आपके लिए एक पॉजिटिव संदेश लेकर आया है। जी हां साथियों, एक सकारात्मक संदेश लेकर आया है ये वीडियो और आपके मन में एक नई उम्मीद की किरण देने वाला है ये वीडियो। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, एनटीए यूजीसी की नेट की एग्जाम 20 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच में होना तय हो रखा है, जैसा कि एनटीए ने हम सभी लोगों को बतला रखा है। आज ये वीडियो शूट होने तक प्यारे साथियों 9 नवंबर हो चुका है और 9 नवंबर भी एक तरीके से निकल गया है, यानी कि 10 नवंबर हो गया है और अभी तक किसी भी प्रकार की एडमिट कार्ड से संबंधित जानकारी और डेट शीट से संबंधित जानकारी नहीं आई है। तो हमारे मन में एक सवाल का उठना लाजमी है कि क्या भाई हमारी एग्जाम फिर से Postponed होने वाली है। साथियों, मैं आपको बता दूं कि ये अंदर की बात जान लो या फिर आप कैसे भी समझ लो, ये एग्जाम इस डेट को होकर रहेगा। अब मैं पूरा तरीका बता दूंगा कि कितने चरणों में एडमिट कार्ड आएंगे, वो सारी बात समझ लो। देखो, बहुत सारे वीडियोज में डायरेक्ट नहीं बता सकते हैं, आप समझ जाइए। हर आदमी के अपने सोर्स होते हैं, अपने तरीके के। आप लोग इतना जान लो कि भाई साहब आपकी एग्जाम इस डेट को होगी। बस इसी सकारात्मक ऊर्जा के लिए एक बार वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। देखो, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हायर एजुकेशन से जुड़े हुए मुझे सालों हो गए हैं। मैंने खुद ने इस एग्जाम को कई बार पास कर रखा है, देश की प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी से पीएचडी किया है, पढ़ने पढ़ाने का सालों का अनुभव है। उस अनुभव के आधार पर ही कह रहा हूं, आप समझिए, हां बिल्कुल समझिए, आपकी एग्जाम इसी डेट को होगी। बस कुछ चरणों में एडमिट कार्ड आएंगे, उसके बारे में हम जिक्र कर लेते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, क्योंकि तो चलिए साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एग्जाम Postponed तो हमारा हो नहीं रहा है, इतना आप तय समझ लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि हमारे एडमिट कार्ड कब आएंगे। जी हां साथियों, 9 नवंबर हो गया है, एडमिट कार्ड की अभी तक कोई सूचना नहीं है, जबकि हमारी एग्जाम में केवल 10 से 11 दिन का समय बचा है। 10 दिन का समय लगा लो कि भाई हमारी एग्जाम में 10 दिन का समय बचा है।
तो अब हम मानेंगे कि एडमिट कार्ड हमारे कब आएंगे। देखो, आपके एडमिट कार्ड दो चरणों में आ सकते हैं। जी हां साथियों, आपके एडमिट कार्ड दो चरणों में आ सकते हैं। कैसे कैसे चरण रहेंगे इस चीज को समझो। देखो, दो चरणों में किस प्रकार से आएंगे इस चीज को समझ लीजिए। देखो, आ सकते हैं। एक तो साथियों जो आपका 20 नवंबर से लेकर जो 30 नवंबर तक का जो समय है, 20 नवंबर से लेकर 30 नवंबर का जो समय है, इसके एडमिट कार्ड पहले जारी किए जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि 20 तारीख से लेकर 30 तारीख तक के जो भी एडमिट कार्ड आने वाले हैं वो संभवतः एक चरण में आएंगे, और इसके बाद में जो एग्जाम 1 से लेकर 5 दिसंबर तक लगेगी उसके एडमिट कार्ड अलग डेट को आएंगे, जिससे क्या है कि एग्जाम के बारे में हमको आइडिया भी लग जाएगा कि भाई कौन कौन से एग्जाम कब कब आपकी हो सकती है। तो दो चरणों में आपके एडमिट कार्ड आने की पूर्ण संभावना है, इसको आप देख सकते हैं। अब सबसे बड़ा जो सवाल है कि भाई एडमिट कार्ड तो दो चरणों में आएंगे, लेकिन ये आएंगे कब? देखो, ये दक्ष सवाल है आप लोगों का, और ये दक्ष सवाल का समाधान आपको मिलेगा साथियों तारीख 12 और 13 के बीच में। जी हां साथियों, आपकी 12 या 13 तारीख तक आपके पहले चरण के एडमिट कार्ड संभवतः जारी कर दिए जाएंगे। संभवतः शब्द लगा रहा हूं, उसका कुछ कारण है, पर आप मान के चलो कि 12 से 13 तारीख तक ये एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे, क्योंकि एनटीए की साख भी अब दांव पर लगी हुई है, सारी स्थिति सामान्य है, तो फिर स्टूडेंट्स के भविष्य को क्यों लटका के रखा हुआ है। अभी मैं डेट शीट के बारे में बात करूंगा, धैर्य रखिए। तो प्यारे साथियों, एडमिट कार्ड का पहला चरण आएगा इस तारीख को, इसने नवंबर को एडमिट कार्ड के दूसरे और दूसरे चरण जो हमारा जो 1 तारीख से एग्जाम शुरू होगी दूसरे चरण की, इसके जो एडमिट कार्ड आएंगे प्यारे साथियों, लगभग मैं आपको बता देता हूं 20 से लेकर 22 नवंबर को। क्या साथियों, 20 से लेकर 22 नवंबर को आपके दूसरे चरण के एडमिट कार्ड की मतलब कार्ड जारी कर दिए जाएंगे, संभवतः हम ऐसा अनुमान लगा सकते हैं। तो देखो, आपके मन में जितने भी लोगों के मन में बिल्कुल नकारात्मकता दिमाग में जा रही है, मैं उनसे कहना चाहूंगा कि भाई उम्मीद पर दुनिया कायम है, और अगर आपने उम्मीद छोड़ दी तो मामला खराब हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि भाई साहब सब्जेक्ट वाइज सीट कब जारी होगी, इसके बारे में बात कर लेते हैं भाई सब्जेक्ट वाइज सीट कब जारी होगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। 2 लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, आज या कल में हो जाएंगे। तो मैं चाहता हूं कि 2 लाख सब्सक्राइब में हिस्सेदारी आप लोगों की भी रहे।
मैं देख रहा हूं कि लगभग 70% ऐसे लोग हैं जो वीडियो उनको वॉच तो करते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। भाई हमारे चैनल पर ज्ञान की बात होती है, अगर ज्ञान में इंटरेस्ट लेते हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टिकटॉक का चैनल नहीं है कि आपके लिए मुजरा वुजरा चल रहा होगा, ज्ञान की बातें होती हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहां पर हमेशा तथ्यों और आंकड़ों के साथ हम लोग बात करते हैं। अब बढ़ते हैं हम साथियों, सब्जेक्ट वाइज डेट शीट कब आने की संभावना है। जैसा कि आप सभी को पता है कि दो चरणों में हमारे एडमिट कार्ड आ सकते हैं, तो एडमिट कार्ड जब जारी होंगे उसी दिन कुछ घंटों के एयर फेर में आपकी सब्जेक्ट वाइज भी आपकी डेट जारी कर दी जाएगी। भाई मान लो कि 12 तारीख को आपके एडमिट कार्ड जारी हुए या 13 तारीख को आपके एडमिट कार्ड जारी हुए, तो एक चरण जैसे कि आपकी एग्जाम मान लो 20 तारीख से लेकर 30 तारीख तक के बच्चों को तो पता लग ही गया है कि हमारी एग्जाम कितने तारीख को है। अब बाकी के जो 1 से लेकर 5 दिसंबर के स्टूडेंट हैं उनको भी पता लग जाएगा डेट शीट से। तो डेट शीट की आप चिंता मत करो, डेट शीट भी आ जाएगी। मेरा कहने का सीधा सीधा मतलब है कि ये एग्जाम आपकी होकर रहेगी। अगर और यार पिछले वीडियो में तो आपने कमाल कर दिया, सीरियसली गाइस, मैंने पिछले वीडियो में आपको बतलाया था कि मैं आपको 20 डेज के लिए पढ़ा रहा हूं, तो मेरी क्लासेस देखने के लिए कमाल कर दिया यार आप लोगों ने, तो मतलब गर्दा उड़ा दिया सीरियसली। मैंने ऐसे ही एक वीडियो में बोल दिया था कि यार मेरी क्लास ना फलानी जगह होती है, भाई टूट पड़े यार, सीरियसली कमाल कर दिया। तो जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि मैं आपको NTA UGC NET का पेपर 1 पूरा रिवाइज करवा रहा हूं, पूरा ए से लेके जेड तक। बस आपको क्लास में आना है, है ना। तो 50 MB data के साथ आपको क्लास में आना है, कोई शुल्क वुल्क नहीं लगता है क्लासों के, अपनी क्लास फ्री होती है, आप डेली क्लास में आ जाया करो। पूरा पेपर कितनी जाती है, आप चाहोगे तो वीडियो के लास्ट में दोनों वीडियो की लिंक लगा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक लगा दूंगा और फर्स्ट कमेंट में भी इन दोनों वीडियोज के लिंक में लगा दूंगा। इन वीडियोज को जरूर से देख लेना, आपको बहुत लाभ मिलने वाला। Love you all.